Hello guys, food for foodies में आपका स्वागत है। मैं हूं रितिका और आज के एपिसोड में मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूं परफेक्ट dosa batter की रेसिपी। और ये बैटर इतना वर्सेटाइल है कि आप इससे सिर्फ dosa ही नहीं बहुत सारी रेसिपीज बना सकते हैं। तो आज के एपिसोड में हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी paniyaram, साथ में बनाएंगे uttapam और हाँ, viral idli को मैं कैसे पीछे छोड़ सकती थी। Dosa तो डेफिनेटली मैं आपको बना के दिखाऊंगी ही, साथ ही बताऊंगी कि आयरन तवे को कैसे आप परफेक्टली सीजन कर सकते हैं। आयरन तवे पे आप अपने सारी कुकिंग कर सकते हैं, मतलब सारे चीले, यहाँ तक कि आटे का चीला भी आप बहुत अच्छा बना सकते हैं। तो आइए जल्दी से इस एपिसोड को शुरू करते हैं और बनाते हैं perfect dosa batter. Perfect dosa batter बनाने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ अपना अगारो का ROYAL MIXER GRINDER। ये एक हेवी ड्यूटी MIXER GRINDER है। आप इसमें वेट ग्राइंडिंग कर सकते हैं, ड्राई ग्राइंडिंग कर सकते हैं, बहुत ही स्मूथ चीज़ें पिसती हैं। साथ में इसमें पल्स मोड भी है, जिससे कि आप बहुत ही आराम से आमंड बटर, पीनट बटर घर में बना सकते हैं। तो आइए जल्दी से बनाते हैं perfect dosa batter with all tips and tricks.
तो आइए बनाना शुरू करते हैं एक परफेक्ट dosa batter, जिससे आप सिर्फ dosa ही नहीं बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं। इस Video में मैं आपके साथ में बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करूंगी परफेक्ट डोसास बनाने की। dosa batter बनाने के लिए हमें चाहिए एक कटोरी उड़द की दाल, ये धुली हुई उड़द की दाल है। साथ ही दो कटोरी चावल, ये रेगुलर चावल है, बासमती चावल ले सकते हैं। साथ ही चाहिए एक कटोरी उसना चावल या फिर पार बॉइल्ड राइस और एक चम्मच मेथी दाना। इस बैटर में हमें दाल और चावल का रेशो वन इस टू थ्री रखना है, यानी एक कटोरी दाल तो तीन कटोरी चावल। इन सभी चीज़ों को हमें कम से कम छः से आठ घंटे के लिए भिगोना है, मगर भिगोने से पहले याद रखिएगा इन्हें खूब अच्छे से धो लीजिएगा, कम से कम तीन से चार पानी। तो यहाँ पे दाल चावल खूब अच्छे से भीग चुके हैं, साथ में मेथी दाने को भी मैंने भिगो दिया था। अब इन सभी चीज़ों को हम ग्राइंड करेंगे। आज मैं यूज़ कर रही हूँ अपना Agaro royal heavy duty mixer grinder। इसमें है 900 वॉट की मोटर्स और इसके साथ में आपको तीन जार मिलते हैं, जिसमें चटनी जार, ड्राई ग्राइंडिंग जार और वेट ग्राइंडिंग जार है। dosa batter बनाने के लिए हम वेट ग्राइंडिंग जार का यूज़ करेंगे। इसमें dosa batter बहुत ही ज़्यादा फ्लफ़ी बनता है। साथ ही अगर आप दही बड़े वगैरह बनाना चाहते हैं ना, तो उनका बैटर भी बहुत अच्छा बनता है। तो सबसे पहले मैंने दाल को छान लिया है, इसको हल्का सा पानी से निकाल दिया है और अब हम इस दाल को पीसेंगे। दाल को पीसते समय हमें बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है। जिस तरह मैंने दाल को छाना है उसी तरह मैं चावल को भी छान लेती हूँ। अच्छा, dosa बनाते समय इस बात का खास ख्याल रखिए, दाल चावल को अलग-अलग भिगोइए। मैंने माना कि इन सभी को हमें पीस लेना होता है, मगर इन्हें अलग-अलग भिगोना बहुत ज़रूरी है अच्छे डोसे बनाने के लिए। आप चाहें तो दोनों तरह के चावल को एक साथ भिगो सकते हैं, बट मैं प्रेफर करती हूँ कि सारी चीज़ों को अलग-अलग भिगोया जाए।
उसना चावल की टेंडेंसी होती है कि वो पिसते समय बहुत ज़्यादा पानी लेता है और रेगुलर चावल थोड़ा कम, इसीलिए इन दोनों को मैं साथ में पीस देती हूँ। बहुत ही अच्छी कंसिस्टेंसी आती है, अभी आपको मैं आगे दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने जो चावल रेगुलर वाला था उसमें उसना चावल भी डाल दिया है। सभी से पानी को अच्छे से ड्रेन कर देंगे। मैंने यहाँ पे मेथी दाने को भी ड्रेन कर लिया है और आइए अब बैटर बनाना शुरू करते हैं। तो शुरुआत हम करेंगे दाल पीसने से, जिसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ वेट ग्राइंडिंग जार। इसके साथ जो लिड आता है उसमें लॉक्स लगे होते हैं। इसमें हम सबसे पहले दाल को ट्रांसफ़र कर देंगे। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से। इसकी कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा है, इसमें एक कटोरी दाल पूरी एक बार में ही आ गई थी। दाल के साथ में ही हम मेथी दाना भी डाल देते हैं। मेथी डालने से बैटर आपका ज़्यादा अच्छा फर्मेंट होता है और डाइजेशन में भी ये हेल्प करती है। तो यहाँ पे हम लिड को क्लोज़ कर देते हैं, बट इसमें थोड़ा सा पानी ज़रूर से ऐड कर दीजिएगा। अगर आपको कहीं पे ऐसा लगता है कि पानी कम पड़ रहा है तो आप बीच में भी ऐड कर सकते हैं। इसके लिए पूरे जार को खोलने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ऊपर वाले लिड को हटाइए और पानी डाल दीजिए। अंदाजे से आप इसमें आधा कप पानी डाल सकते हैं। बैटर बनाने के लिए दाल चावल को अलग पीसिएगा। पहले दाल को पीस लीजिए, उसके बाद में चावल को पीसिए। तो यहाँ पे हम जार को फिक्स कर देते हैं मोटर बॉडी के ऊपर और अब हम स्पीड को सेलेक्ट करते हैं। यहाँ पे आपको one two three speed modes के साथ में पल्स मोड भी मिलता है, यानी कि आप इसमें पल्स भी कर सकते हैं। जैसे कि हम लोग आमंड बटर या फिर पीनट बटर बनाते हैं ना, तो वो भी इसमें हम ईजिली बना सकते हैं। दाल को हमें बहुत महीन नहीं पीसना होता dosa बनाने के लिए, इसको हल्का दरदरा रखना होता है। यहाँ पे मैंने इसे मीडियम स्पीड पे पीसा है। इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि दाल जो पिसी है वो बिल्कुल फ्लफ़ी हो गई है। मैं अभी आपको दिखाती हूँ, आप देख सकते हो कि इसका वॉल्यूम कितना ज़्यादा बढ़ गया है और ये प्रॉपर पिसी है। इसमें एक दाना है, यानी दरदरी पिसी हुई दाल है डोसे के लिए। idli, dosa या फिर वड़ा बनाने के लिए जब हम दाल पीसते हैं वो प्रॉपर फ्लफ़ी होनी चाहिए, जैसा कि आप देख सकते हैं। जब आप इसे हाथ लगाएं तो आप इसकी लाइटनेस को फील कर सकें। इससे वड़े जो है बहुत सॉफ्ट बनते हैं, इडलियाँ बहुत सॉफ्ट बनती हैं। तो दाल हमारी रेडी है। अब हम झटपट चावल भी पीस के रेडी कर लेते हैं। चावल को हम इसी जार में पीसेंगे, इसलिए सबसे पहले इसे खाली करते हैं। यहाँ पे एक मैं बड़ा सा भगोना ले रही हूँ, इसमें हम पिसी हुई दाल डाल देंगे। ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी उड़द की दाल पिसी है। इससे आप वड़े, इमरती वगैरह भी बनाइए, बहुत अच्छे बनते हैं। और इसी जार में मैं अब चावल डाल के पीस लूँगी। कई बार ऐसा होता है कि दाल हमारी प्रॉपर पिसी ना हो, ज़्यादा खड़ी रह गई हो या फिर बहुत महीन हो गई हो, उससे भी डोसे अच्छे नहीं बनते। इसलिए इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि थोड़ा सा दरदरापन दाल में रहने दीजिएगा। यहाँ पे तीन कटोरी चावल है, इसमें से डेढ़ कटोरी के आसपास मैंने पहले डाल दिया है और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे पीस लेंगे। इसी तरह से दूसरा बैच भी पीस लेंगे। अब हमें चावल और दाल को मिक्स करना है। idli dosa batter बनाने के लिए स्लो ग्राइंडिंग की जाती है। आपको बहुत से घरों में स्टोन ग्राइंडर्स भी मिलेंगे, बट यहाँ पे आप लो स्पीड पे रख के बिल्कुल धीमे धीमे इसे ग्राइंड कर सकते हैं। तो अब हम पिसे हुए चावल को दाल में मिक्स कर देते हैं। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से।
दोनों बैचेस को हमें इसी तरह से मिक्स कर देना है। तो यहाँ पे मैंने दोनों बैचेस पीस के तैयार कर लिए थे और मिक्स कर दिए हैं। अब दाल और चावल को मिक्स करना भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। दाल चावल को हाथ से मिक्स कीजिए, हाथ को सबसे पहले अच्छे से धो लीजिए, उसके बाद हाथ से ही मिक्स कीजिएगा। इससे फर्मेंटेशन ज़्यादा अच्छा होता है, मतलब ये ट्राइड एंड टेस्टेड वे है। मेक श्योर आपके हाथ बिल्कुल क्लीन होने चाहिए। अब इस बैटर को हमें फर्मेंट करने रखना है। गर्मी के मौसम में बैटर जल्दी फर्मेंट हो जाता है, इसको छः से आठ घंटे लगते हैं, जबकि सर्दियों में थोड़ा टाइम ज़्यादा लग सकता है, बारह से चौदह घंटे लग जाते हैं। आजकल जैसे दिन में काफ़ी गर्मी है, मैं इस बैटर को ढक के धूप में रख देती हूँ तो ये आराम से शाम को फर्मेंट होके मिल जाता है। देखिए कितना ज़्यादा फ्लफ़ी बैटर बना है, बहुत अच्छे से फर्मेंट हो गया है। इससे आगे हम जो भी रेसिपीज़ बनाने वाले हैं वो बहुत ही अच्छी बनेंगी, टेस्ट में बहुत अच्छी बनेंगी, प्लस गट हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी होंगी। तो आइए शुरुआत करते हैं dosa बनाने से कि इस बैटर से हमें dosa कैसे बनाना है। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा बैटर अलग निकाल लेते हैं। हर रेसिपी में हम थोड़ा चेंज करेंगे, इस वजह से मैंने थोड़ा थोड़ा बैटर अलग निकाला है। अब इसमें मैंने हल्का सा पानी मिलाया, ज़रा सा नमक जाएगा और इसमें जाएगी थोड़ी सी चीनी। इससे डोसे का कलर बहुत अच्छा आता है। चीनी का कोई टेस्ट नहीं आता, सिर्फ ये कलर के लिए डाली जाती है। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। कंसिस्टेंसी को ध्यान से देखिएगा, dosa batter तैयार है। और अगर लगे कि थोड़ा गाढ़ा हो रहा है तो आप इसमें पानी और मिला सकते हैं। मैं नॉर्मली नॉन स्टिक तवे पे dosa बनाती थी, बट अब मैं iron tava पे dosa बनाती हूँ। मुझे वो बहुत ही ईजी भी लगता है, प्लस हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। तो ये कैसे करना है इसको मैंने आगे दिखाया है सीज़न करने का प्रॉपर तरीका, तो आप आगे देखिएगा। फिलहाल हम डोसे को कॉन्फिडेंटली फैला देंगे और इसे अच्छे से घुमा घुमा के पका लेंगे। इसमें आप चाहें तो थोड़ा सा घी डाल दीजिए और अगर आप नहीं भी डालेंगे तब भी ये dosa बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी निकल आएगा। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा घी डाल दिया है और अच्छे से ये गोल्डन होने लगा था। ये देखिए बहुत ही आसानी से। और इसके ऊपर जो ये छोटे छोटे छेद है ना, ये बताते हैं कि हमारा dosa batter बिल्कुल परफेक्ट है। यहाँ पे मैं सिंपल dosa बना रही हूँ, इसमें मैंने पनीर ग्रेट करके डाला है। इसमें चाहे तो आप प्याज, टमाटर, हरी मिर्च डालिए, थोड़ा सा चाट मसाला ऊपर से डाल दीजिए। बहुत ही ईजी ब्रेकफास्ट रेडी हो जाता है और ये dosa बहुत ही आसानी से निकल आता है। तो ये देखिए कितना क्रिस्पी dosa बना है, मतलब देखने से पता चल रहा है कि प्रॉपर क्रिस्पी है। तो अब इसको सर्व कर देते हैं और इसको हम सिंपली ऐसे ही रखेंगे और मैं भी आपको दिखाती हूँ इसे तोड़ के। लुक एट इट, कितना बढ़िया इसका कलर आया है, क्रंच है प्रॉपर। और अब चलते हैं नेक्स्ट रेसिपी पे, जो है appe या paniyaram. ये रेसिपी स्पेशली बच्चों के Tiffin के लिए बिल्कुल परफेक्ट है और अगर आपके फ्रिज में ये बैटर बना रखा है तो आप इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। इसके लिए भी हमें सिंपली थोड़ा सा बैटर लेना है, उसमें हम ज़रा सी लाल मिर्च और नमक डाल देंगे। साथ ही डाल देंगे सारी कटी हुई सब्जियां, जिसमें है गाजर, शिमला मिर्च, प्याज। आप इसमें अपने पसंद की और भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं।
इसको मिक्स कर देते हैं। नॉर्मली हम सूजी के appe बनाते हैं, बट जो रियल appe होते हैं या paniyaram होते हैं वो इसी बैटर के बने होते हैं। यहाँ पे मुझे थोड़ा सा बैटर थिक लग रहा था तो मैंने ज़रा सा पानी मिलाया है। ये डिपेंड करेगा कि आपके बैटर की क्या कंसिस्टेंसी है। और बस सेम प्रोसीजर हमें फॉलो करना है। यहाँ पे appe पैन लेंगे और उसमें थोड़ा थोड़ा घी डाल देंगे हर कैविटी में। इसको हल्का सा घुमा देते हैं ताकि ये अच्छे से ग्रीज हो जाए। इसको धीमी आंच पे रखेंगे और बैटर ट्रांसफ़र कर देंगे। Look at it. And guys, इसका जो टेस्ट है वो सूजी वाले appe से मुझे तो पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद आता है। अगर आपने इसे ट्राई नहीं किया है तो ज़रूर कीजिएगा। I mean it's very tasty and healthy also. इसे ढक के हम तीन से चार मिनट धीमी आंच पे एक तरफ से पकाएंगे, फिर ऊपर से घी डालेंगे। जब ये अच्छे से फूल जाएंगे ना उसके बाद, और धीरे धीरे इन्हें पलट लेंगे। ये देखिए कितना प्यारा इस पर कलर आ गया है। idli dosa batter को आप अगर नमक डाल के फ्रिज में स्टोर करेंगे तो आप इसे तकरीबन सात दिन तक स्टोर कर सकते हैं, बट जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तो उसे तीन से चार दिन तक स्टोर कीजिए मैक्सिमम, इससे ज़्यादा मत कीजिए। तो यहाँ पे हमारे सारे paniyaram तैयार हैं, इन्हें हम निकाल लेते हैं। वेल, आज मैं इन्हें लंच बॉक्स में पैक कर रही हूँ। इसके साथ में मैंने बनाई हुई है हरी चटनी, उसकी रेसिपी मैं जल्दी ही आपके साथ में शेयर करूँगी। ये अंगूर वाली हरी चटनी थी और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो हमारे paniyaram रेडी हैं और इनको Tiffin में पैक किया मैंने। अब चलते हैं हमारी नेक्स्ट रेसिपी पे जो आप इसी बैटर से बना सकते हैं, वो है मिनी उत्पम्स। बैटर आपको बिल्कुल सेम लेना है। एक कटोरे में हम बैटर निकाल लेंगे और इसमें हमें सिर्फ नमक मिलाना है। आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी ग्रेटेड अदरक भी मिला सकते हैं, अदरवाइज़ सिर्फ नमक से भी ये बहुत अच्छे बनते हैं। थोड़ा सा पानी डाल के कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करेंगे। इस रेसिपी में मैंने बताया है कि आपको तवे को कैसे सीजन करना है। आप सारी दाल के चीले या फिर आटे का चीला, सभी चीज़ें लोहे के तवे पे बना सकते हैं, बट उसके लिए आपको तवे पे सबसे पहले घी या तेल लगाना है। मेक श्योर तवा अच्छे से गर्म हो, हल्का हल्का धुआं उठ रहा है। फिर एक ब्रेड का पीस लेके या फिर प्याज आलू का पीस लेके इस तरह से चला दीजिए। अब तवे को बंद कर दीजिए। जब तवा हल्का सा ठंडा हो जाए तब आप इस पर बैटर डालिए। आप एक दो बार करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपके तवे को सीज़न होने के लिए कितना टाइम लगता है। इसमें बेसिकली तवे का गर्म होना और ठंडा होना मैटर करता है। यहाँ पे मैंने इसमें थोड़ा सा प्याज डाला है, टमाटर डाला है। बहुत ही सिंपल सा uttapam मैं बना रही हूँ। आप चाहें तो मिक्स वेज uttapam बना सकते हैं, बट इसी बैटर से देखिए हमने अभी तक तीन रेसिपीज़ बना ली हैं और इन सभी रेसिपीज़ में बैटर सेम है, बट हाँ टेस्ट अलग-अलग आता है। और ये देखिए कितनी आसानी से ये uttapam निकल गया है। अगेन आप चाहें तो इस पे ऊपर से थोड़ा सा घी या तेल डालिए या फिर आप इसे बिना घी तेल के भी इस तवे पे सेक सकते हैं। ये देखिए कितना क्रिस्पी बना है। अच्छा एक चीज़ और, डोसे को हमें सिर्फ एक तरफ से सेकना होता है, इससे वो क्रिस्पी बना रहता है। उसी तरह से uttapam को हम दोनों साइड से सेकते हैं, इससे वो सॉफ्ट हो जाता है। तो यहाँ हमारे बहुत ही टेस्टी सॉफ्ट soft uttapam बनके तैयार हैं। इसे नारियल की चटनी या फिर केचप के साथ सर्व कीजिए। They are too yum.
आपको dosa या uttapam में से क्या पसंद है मुझे लिख के बताइएगा। और अब बनाते हैं ये क्ले पॉट पे बनी हुई इडलियाँ, बहुत ट्रेंड कर रही थी आजकल। तो इसके लिए सबसे पहले हमें क्ले पॉट चाहिए, नॉर्मली वही वाला है जिसमें बिरयानी आती है। इसके ऊपर हम बांध देंगे एक सूती कपड़ा, इसे बहुत ही अच्छे से हमें टाई करना है। जिस कपड़े में पनीर निकालती हूँ ना मैं, वही वाला कपड़ा मैंने यूज़ किया है यहाँ पे। और इसे हम गैस के ऊपर चढ़ा देंगे। मेक श्योर कपड़ा बिल्कुल अलग रहे, मेरा बीच में फ्लेम से टच हो गया था तो अपने एक्सपीरियंस से बता रही हूँ कि कपड़े को संभाल के अलग रखिएगा। साथ ही हम लेंगे ये बैटर और इसमें सिर्फ हम नमक मिलाएंगे। अच्छे से इसे एक बार चला लेंगे। वैसे बैटर अपने आप में बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी है। जब कपड़े के ऊपर से आप स्टीम को फील करने लगें तब इसमें डालिए बैटर। यहाँ पे मैंने दो चमचे बैटर डाला था और इसे हम ढक देंगे ऊपर से किसी भी स्टील के ढक्कन से। एक idli को होने में तकरीबन आठ मिनट लग गए थे। बाकी तो मुझे मेथड बहुत अच्छा लगा, बट इसका एक नेगेटिव पॉइंट यही था कि इसमें टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है। मतलब आठ मिनट में एक idli बनी है, दो idli का साइज़ काफ़ी ज़्यादा बड़ा था। मतलब ब्रेकफास्ट में आप सिर्फ दो इडलीज बनाइए और ब्रेकफास्ट सॉर्टेड है। ये देखिए कितनी ज़्यादा स्टीमिंग हॉट idli है और बिल्कुल रुका ही नहीं जा रहा था इसको ट्राई करे बिना। मैंने इसे सर्व किया है नारियल की चटनी के साथ और इतनी मेरी दूसरी idli भी बन के रेडी हो गई। साइज़ बहुत अच्छा है, ये इडलीज फूली बहुत अच्छी है और अंदर से एकदम कॉटन सॉफ्ट बनी है। मतलब लुक एट इट, इतनी अच्छी राइस idli मतलब idli स्टैंड में नहीं बनती है, तो इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। ट्रेडिशनल मेथड्स के अपने कुछ बेनिफिट्स तो हैं ही। तो अब बिल्कुल भी रुका नहीं जा रहा था तो मैंने कहा लाओ पहले हम इसे ट्राई करते हैं। And guys this is so amazing. यहाँ पे कुछ गाना चल रहा था पीछे, इस वजह से मुझे यहाँ पे साउंड उड़ानी पड़ी, बट ये idli बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है और शाम की छोटी मोटी भूख के लिए तो ये बिल्कुल परफेक्ट है।
सो गाइज, ये था हमारा perfect dosa batter. And trust me, जो घर में बना हुआ dosa batter होता है वो बाहर मिलने वाले से बहुत ज़्यादा हाइजीनिक होता है और ये गट हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। तो आप इसे कम से कम पंद्रह दिन में एक बार अपने मील में ज़रूर शामिल कीजिए। साथ ही मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा कि आज की रेसिपीज़ आपको कैसी लगी। मुझे आपके कमेंट्स का हमेशा इंतज़ार रहता है और मैं ज़रूर से रिप्लाई करती हूँ। फिलहाल के लिए इस एपिसोड में इतना ही। जल्दी ही मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए keep watching and bye bye.